Hi friends, welcome back to my channel sony's kitchen. दोस्तों, आज मैं फिर से आप सबके लिए एक नवरात्रि स्पेशल व्रत वाली थाली की recipe लाई हूँ। इस थाली में आपको बहुत ही मज़ेदार recipes मिलेगी और यूनिक recipes होगी और इसे बनाने के लिए आपको लगेगा सिर्फ आधे घंटे का समय, है ना इंटरेस्टिंग। दोस्तों, पहले भी मैंने already Navratri special fasting recipe share की है, उन वीडियोस को अगर नहीं देखा तो ज़रूर चेक करें और ये वीडियो को भी एंड तक देखें। चलिए आज की recipes को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बनाएंगे दही वाली आलू। दही वाली आलू बनाने के लिए मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू को उबालकर काट कर रखा है। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। अगर आप व्रत में तेल और घी कम खाना पसंद करते हैं तो आलू को शैलो फ्राई करके भी ये recipe बना सकते हैं। यहाँ पर हमारा आलू फ्राई होकर तैयार है, इसे हम निकाल लेते हैं। अब हम लेंगे एक पैन, इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल के गर्म होने पे इसमें एक छोटी चम्मच जीरा, तीन हरी मिर्च कटी हुई, एक छोटी चम्मच घिसा हुआ अदरक डाल देंगे। अगर आप व्रत में जीरा नहीं खाते तो जीरा ना डालें। ये मसालों को भून लेंगे, तब हम इसमें एक बड़ा साइज का टमाटर कटा हुआ डालेंगे। टमाटर को सॉफ्ट होने तक हमें पका लेना है। यहाँ पे देखिए टमाटर सॉफ्ट हो चुकी है। ये मसाले को ठंडा होने देते हैं, फिर हम इसे पीस कर तैयार करेंगे। अभी मसाले ठंडी हो चुकी है, इसे हम एक मिक्सर जार में ले लेंगे। इसी के साथ इसमें डालेंगे आधा कप फ्रेश और गाढ़ा दही। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, इस बात का खास ध्यान रखें। दो बड़े चम्मच डाल देंगे काजू का पाउडर। इसके जगह आप भुना हुआ मूंगफली का पाउडर या फिर व्रत में तिल खाते तो तिल का पाउडर भी डाल सकते हैं। एक छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालेंगे और इसमें बिना पानी डाले इसको पीस कर तैयार करेंगे। ये देखिए हमारा मसाला पीस कर तैयार है। अब हम इसे एक पैन में ले लेंगे। फ्लेम को मीडियम पे रख के एक से दो मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भूनेंगे, क्योंकि हमने मसालों को भून कर लिया है। ये ग्रेवी को ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। दो मिनट के बाद इसका रंग हल्का सा चढ़ने लगेगा, तब हम इसमें फ्राई करके रखे हुए आलू ऐड करेंगे, मिला लेंगे। ग्रेवी के लिए अब हम इसमें पानी डालेंगे। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को चेक करते हुए पानी डालें। मैंने इसमें दो कप पानी डाला है क्योंकि आलू को अभी पकना है। फ्लेम को हम लो पे रखेंगे। लो फ्लेम पे ये ग्रेवी को तब तक पकाएंगे जब तक इसकी तरी ऊपर ना आए, यानी कि तेल छूटने लगे, तब तक हमें ये ग्रेवी को पकने देना है। जब तक हमारी सब्जी पक रही है तब तक हम यहाँ पे पुलाव बना लेते हैं। इस पुलाव को बनाने के लिए मैंने लिया है आधा कप समा का राइस, जिसे भगर या फिर उपास चावल के नाम से भी जाना जाता है। इस चावल को हम दो से तीन पानी से अच्छे से धो लेंगे। आज की इस पुलाव को हम कुकर में बनाएंगे ताकि ये जल्दी बन जाए। तो यहाँ पे कुकर में एक बड़ा चम्मच घी या फिर तेल डालेंगे। जैसे तेल गर्म होती है एक छोटी चम्मच जीरा, दो से तीन हरी मिर्च और थोड़ी सी घिसा हुआ अदरक डाल देंगे।
फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे और अदरक, हरी मिर्च को भून जाने देते हैं। अब हम इसमें एक आलू काट करके डाल देंगे। आप अगर व्रत में गाजर खाते हैं तो गाजर भी डाल सकते हैं। आलू को एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। तब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का टमाटर कटी हुई ऐड करेंगे। आप अगर व्रत में टमाटर नहीं खाते तो टमाटर ना डालें। अब हम इसमें धुले हुए उपास का चावल डालेंगे। इसी के साथ भुना हुआ मूंगफली कूट करके डालेंगे एक चौथाई कप। मूंगफली को पाउडर ना बनाए, दरदरा ही रखें। और ये चावल को हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भुनेंगे। इस तरह से चावल को भून करके पुलाव बनाएँगे तो चावल खिले खिले बनते हैं और टेस्ट भी अच्छा आता है। स्वाद के अनुसार डालेंगे सेंधा नमक और आधा कप चावल के लिए डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे इसमें। आप जिस भी कटोरी में चावल नाप कर लेते हैं उस कटोरी से तीन बार पानी डाल देंगे तो काफ़ी होगा। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे, फ्लेम को मीडियम पे रख के इसमें तीन विजिल आने तक इसे पका लेंगे। अब हम सब्जी को चेक करते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, सब्जी में तरी ऊपर आने लगी है, अच्छे से ये पक चुकी है। अब हम लास्ट में इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। दही वाले आलू में पहले से नमक कभी भी ना डालें दोस्तों, दही फटने की डर होती है, तब ये जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो ख़राब हो जाती है। लास्ट में नमक डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे और अभी ये आलू फीके ना रह जाए इसीलिए इसे ढककर और एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे ताकि नमक आलू के अंदर तक चले जाए। तो ढक देते हैं इसे, फ्लेम को लो पर रखें। अब दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये सब्जी बहुत ही सुंदर दिख रही है। अब हम फाइनली इसमें कटे हुए धनिया पत्ता डालेंगे और यह हमारी दही आलू बन करके तैयार है। अब यहाँ पे पुलाव में भी तीसरी विजिल आ चुकी है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे, कुकर को अपने आप ठंडा होने देते हैं। अब हम बनाएंगे कच्चे केले के पकोड़े। कच्चे केले के पकोड़े बनाने के लिए सबसे पहले बैटर बनानी होगी। बैटर के लिए मैंने लिया है एक चौथाई कप सिंघाड़े का आटा, मिक्सर जार में डाल दिया था। उसी में मैंने एक चौथाई कप भगर यानी कि समा का राइस डालकर ग्राइंड कर लिया दोनों को अच्छे से। तो यहाँ पे हमारा ये आटा तैयार है। भगर डालने से इसमें एक क्रिस्पीनेस आती है। एक छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। स्वाद के अनुसार सेंधा नमक डाल देंगे और अब हम इसमें थोड़ी-थोड़ी पानी डालते हुए बैटर को रेडी करेंगे। इसी के साथ इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिरी का पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे।
अब यहाँ पे मुझे बैटर थोड़ी सी ठीक लग रही है तो थोड़ी सी इसमें पानी और डाल देते हैं और अच्छे से मिला लेंगे। ये हमारा बैटर बन चुका है। यहाँ पे मैंने एक कच्चा केला छील करके लंबाई में पतले पतले स्लाइसेस बना कर रखा है। कुछ इस तरीके से। तेल भी गर्म हो चुकी है तो चलिए पकोड़े बना लेते हैं। केले के स्लाइसेस को बैटर में डिप करके डायरेक्ट तेल में डालेंगे। फ्लेम को मीडियम पे रखते हुए ये पकौड़ों को फ्राई होने देंगे जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। ये पकौड़े बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं, खाने में बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी लगते हैं। उलट पुलट करते हुए पकौड़ों को फ्राई करेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। पकौड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं, चलिए इन्हें निकाल लेते हैं। यहाँ पे कुकर भी ठंडी हो चुकी है, पुलाव भी चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं चावल को हमने भून करके लिया था तो ये पुलाव कितनी खिली खिली बनी है। अब इसे साइड में रखते हैं, चलिए पराठे बनाते हैं। व्रत वाली पराठे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप राजगिरा का आटा, आप चाहे सिंघाड़े का आटा भी ले सकते हैं। एक छोटी चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे, थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, स्वाद के अनुसार डालेंगे सेंधा नमक, आधी छोटी चम्मच भुना जीरा पाउडर, थोड़ी सी साबुत जीरा भी डाल रही हूँ मैं, यह ऑप्शनल है। अब हम इसमें उबले हुए आलू डालेंगे। मैंने यहाँ पे तीन छोटे साइज़ के लिए है, आप चाहे तो दो बड़े साइज़ के भी ले सकते हैं। पहले आलू को अच्छे से आटे के साथ मसल लेंगे। ये आटे को लगाने के लिए ज़्यादा पानी नहीं लगता है, दो से तीन चम्मच पानी में आटा लग जाएगा क्योंकि आलू में बहुत मॉइस्चर होता है। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच घी डाल करके आटे को चिकना कर लेंगे और ये हमारा पराठे बनाने के लिए आटा लग चुका है। चलिए पराठे बनाते हैं। अब हम पराठे को बेलने के लिए थोड़ी सी सूखा राजगिरा का आटा लगा करके इस तरह से स्प्रेड करेंगे। फिर बेलन के सहायता से इसे बेल लेंगे, नॉर्मल जैसे हम पराठे बेलते हैं। मैंने यहाँ पे राजगिरा का आटा लिया है। आप अगर सिंघाड़े का आटे से ही पराठे बनाते हैं तो आप प्लास्टिक के अंदर रखकर ये पराठे को बेल लीजिए, नहीं तो थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। यहाँ पे पराठा बेल चुका है। इसी तरीके से मैंने एक और भी पराठा बेल कर रखा है। चलिए इसे अभी सेक लेते हैं। गरम तवे पे पराठे को डालकर एक मिनट मीडियम फ्लेम पे सेक लेंगे। फिर हम इसे पलटकर दूसरी तरफ भी एक मिनट सेक लेते हैं। एक मिनट के बाद इसमें घी या फिर तेल लगाएंगे जो आप व्रत में खाते हो। घी लगाने के बाद आप देख सकते हैं पराठे कितने अच्छे फूल रहे हैं और राजगिरे आटे से बने पराठे बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी भी लगते हैं। उलट पुलट करते हुए पराठे को अच्छे से सेक लेंगे। ये हमारा पराठा सिक चुका है। इसी तरीके से बाकी पराठे भी सेक लेते हैं।
पराठे तो बन चुकी है, चलिए अब हम चटनी बना लेते हैं। चटनी बनाने के लिए मैंने एक मिक्सर जार में ले लिया है एक मुट्ठी भर का धनिया पत्ता, डंठल के समेत तीन से चार हरी मिर्च, घिसा हुआ अदरक थोड़ी सी ऐड करेंगे, एक चौथाई कप भुना हुआ मूंगफली का पाउडर, स्वाद के अनुसार सेंधा नमक, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़े से पानी डालकर चटनी को पीस लेंगे। अब ये हमारा रिफ्रेशिंग सा चटनी बनकर तैयार है। व्रत में ये बहुत अच्छी लगती है। अब हम बनाएंगे रायता। यहाँ पे मैंने लिया है एक कप गाढ़ा दही जिसे मैंने फेंट कर लिया है। एक छोटा सा काकड़ी यानी कि कुकुम्बर, इसे मैंने घीस करके पानी निचोड़ कर ले लिया है। दो से तीन हरी मिर्च काट कर डालेंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिरी का पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, स्वाद के अनुसार थोड़ी सी सेंधा नमक डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। लास्ट में इसमें कटी हुई धनिया पत्ता डालेंगे। ये हमारा रायता बन करके तैयार है। चलिए अब करते हैं प्लेटिंग। सबसे पहले थाली में जाएगा पुलाव, फिर दही वाली आलू, ककड़ी का रायता, फलहारी गुलाब जामुन। फलहारी गुलाब जामुन की recipe अगर नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके वीडियो ज़रूर देख ले, मैंने ऑलरेडी शेयर किया है और बहुत अच्छी बनी है। हरी वाली चटनी रखेंगे, फिर हमारा कच्चे केले के पकोड़े और ये पराठे। ये पराठे तो बहुत ही सॉफ्ट है। दोस्तों, आज की इस थाली की recipe कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.